Hey guys welcome to icd Classes. दोस्तों कई सारे स्टूडेंट हैं वो कमेंट करके ये पूछ रहे हैं कि जो आप एग्जामिनेशन होगा उसका सेंटर कहाँ देने को मिल सकता है, जो आपका आउटसाइडर रहते हैं उनका, और क्या डिस्ट्रिक्ट वाइज सेंटर देगा या फिर सेंटर रांची में ही दे देगा सबको। तो देखो बस उसी के बारे में थोड़ा सा क्लियर करूँगा। देखो आपको पता होगा कि जो आपका डेट है, डेट तो आ ही गया है ना, डेट आपका बारह, जो आपका बारह नौ दो हज़ार इक्कीस को आ गया। लेकिन देखो यहाँ पर भी क्या बोला है ना, मुझे तो ये चीज़ देख के बहुत ही अजीब लगा कि दिनांक बारह नौ दो हज़ार इक्कीस को संभावित है। हालांकि अब तो कंफर्म कर ही देना चाहिए, इसमें भी संभावित करके मतलब कहीं ना कहीं स्टूडेंट को मतलब एक छोड़ दिया ना या शक का माहौल कि कब होगा कब नहीं होगा। लेकिन देखो अब डेट तो आ ही गई, तो मोस्टली चांस है कि इस डेट को हो जाए, दुआ भी करता हूँ कि हो जाए। देखो सेंटर की बात करते हैं ना, तो सेंटर के लेके अभी तक जो जेपीएससी है, वो जेपीएससी का जब आपने फॉर्म भरा होगा तो सेंटर भरने का तो कोई ऑप्शन आया ही नहीं होगा। तो देखो क्या होगा, बेसिकली मैं बता दूं आउटसाइडर लोगों का और जो आपको इनसाइडर है जो आपके झारखंड की है उनके साथ क्या होने वाला है। मोस्टली केसेस में जो हमेशा झारखंड के बोर्ड की, झारखंड के एग्जामिनेशन में होता है, जो भी कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन होता है उनमें होता है। तो क्या होगा, जो बेसिकली आपने जो एरिया लोकेशन डाला होगा ना, आपने जब अपना लोकल एरिया डाला होगा जहाँ लिविंग परमानेंट एड्रेस डाला होगा, वो वाले एरिया में, वो वाले डिस्ट्रिक्ट में आपको देने की कोशिश करेगा जेपीएससी। ठीक है, अब समझो अगर आप लोग रांची में हो, मोस्टली ये होगा ना कि अगर आप लोग रांची में हो तो रांची वालों को बाहर दे सकता है, रांची वालों को बाहर दे सकता है। इसका रीज़न ये है ना, देखो बाहर नहीं देगा क्योंकि पाँच लाख स्टूडेंट है, उसमें से साढ़े तीन लाख का ही फॉर्म एक्सेप्ट हुआ है। तो जहाँ तक उम्मीद है कंडक्ट करा सकता है अगर जेपीएससी अगर रांची में भी प्रोबेबिलिटी हो तो, क्योंकि रांची में काफ़ी ज़्यादा कॉलेज वगैरह है तो सेंटर इजीली अवेलेबल हो सकते हैं। अब जेपीएससी इसको लेके क्या करता है ये डिपेंड करता है, लेकिन क्या होगा ना, जो आपने लोकल एरिया चूज़ किया है आपको उसी लोकल एरिया में आपको दे दिया जाएगा। और जो लोग बेसिकली आउटसाइडर है उसको ये कोशिश की जाएगी कि आउटसाइडर को रांची वाले एरिया में, है ना, आउटसाइडर को रांची वाले एरिया में दे दिया। देखो कई सारे एग्जामिनेशन होते हैं ना, चाहे आप कोई किसी भी एग्जामिनेशन को ले लो, तो वो क्या करता है ना, बेसिकली जो आपका दूसरे स्टेट में अगर एग्जामिनेशन देता है तो वो वहाँ के कैपिटल में डाल डाल देता है। इसलिए डालता है ना, कैपिटल नॉन रहता है काफ़ी सारे स्टूडेंट्स के लिए, नॉन भी रहता है, और दूसरा वहाँ से सारी चीज़ें आपको नज़दीक देखने को मिल जाती है, काफ़ी सारे जो कॉलेज है वो नज़दीक मिल जाती है और अवेलेबिलिटी बहुत जल्दी मिल जाती है आपको आसपास के एरिया में। अगर मान लो रहने वहने का सुविधा बेसिकली हर जगह होता है, लेकिन भी मोस्टली चांस रहता है ना कि उन लोगों को कहाँ दे देगा, जो आपका कैपिटल है वहाँ पर दे देगा। तो मोस्टली जो आउटसाइडर रहेंगे उनका जो चांसेस बनता है वो रांची में ही सेंटर दे दे, और बाकी सारे जो रहेंगे जिन्होंने अपना एड्रेस डाल रखा है परमानेंट एड्रेस या फिर अपना लोकल एड्रेस एड्रेस, तो उसी के आसपास उनको उसी ज़िले में उसको जो आपका एग्जाम देने की पॉसिबिलिटी देखने को मिलती है। दोस्तों अगर आप लोग जेपीएससी की प्रिपरेशन कर रहे हो और कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरीज है या फिर कोई ऐसा टॉपिक है जो आपको समझ में नहीं आ रहा है, तो वीडियो के नीचे कमेंट करो, मैं उस टॉपिक पे आपके लिए पर्टिकुलर वीडियो ले आऊँगा। चलो मिलते हैं किसी और वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।